पूर्व मुख्यमंत्री Omar Abdullah ने एक ट्वीट किया आज। ट्वीट में उन्होंने कहा, Shopian DDC election, even Srinagar for that matter, aren't really a surprise. These people have been buying and selling elected representatives since 1984. Practice makes perfect. Omar Abdullah ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा, ये ट्वीट जो इन्होंने आज किया है, शोपियान और श्रीनगर में डीडीसी के चेयरपर्सन के चुनाव हुए, दोनों जगह पर जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी ने सरप्राइज स्प्रिंग किया। शोपियान में भी जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का चेयरपर्सन बना और श्रीनगर में भी जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी का चेयरमैन चेयरपर्सन बना। कुलगाम एकमात्र ऐसी डीडीसी क्षेत्र है जिस डीडीसी क्षेत्र में सीपीआईएम और नेशनल कॉन्फ्रेंस ने, यानी People's Alliance for Gupkar Declaration ने चेयरमैन और vice chairperson vice chair vice chairperson की कुर्सियां उनके हाथ में आई। मैं इस ट्वीट को देख रहा था, इस ट्वीट के साथ में उन्होंने ये भी, एनसी ने ये इल्ज़ाम लगाया कि जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी ने डिफेक्शंस करवाए चुनावों के बाद, श्रीनगर में भी और शोपियान में भी। और एनसी के स्पोक्स पर्सन इमरान नबी डार, उन्होंने लिखा, Kings Party which won only two DDC seats in Shopian district engineered defections post elections and are now heading the DDC council there. Similarly, in Srinagar, the party won three seats and managed to take control of the district. इसको बोलते हैं डेमोक्रेसी की ऐसी की तैसी। ये बयान नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेशनल कॉन्फ्रेंस की तरफ से आया है और Omar Abdullah ने जो ट्विटर पर आज बात कही है, ये कहने की कोशिश करी है कि ये वो लोग हैं जो लोग उन्नीस सौ चौरासी से कश्मीर में ख़रीदो फरोख्त करते रहे हैं। इतिहास के पन्नों को जब पलट कर देखते हैं तो उन्नीस सौ सत्तासी का चुनाव याद आता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में जब कश्मीर के सबसे बड़े नेता शेख मोहम्मद अब्दुल्ला कैद से बाहर आए और उसके बाद वो सीधा आते ही मुख्यमंत्री बने। दो साल के बाद चुनाव हुए, दोबारा मुख्यमंत्री बने और उसके बाद शेख अब्दुल्ला के पुत्र डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, जो इस समय श्रीनगर लोकसभा क्षेत्र से मेंबर पार्लियामेंट भी हैं, वो मुख्यमंत्री बने और उसके बाद मुख्यमंत्री, उनका मुख्यमंत्री बनने का सिलसिला जारी रहा। सत्तासी में दोबारा बने, फिर छियानवे में दोबारा से मुख्यमंत्री बने। 2009 से लेकर 2014 तक Omar Abdullah मुख्यमंत्री थे। श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट को लेकर एक अजीब सी अजीब सी कहानी हर हर दौर में, हर चुनाव में सामने आई है। श्रीनगर में अक्सर वो पार्टी जीतती है जिस पार्टी की सरकार बनने वाली होती है या जो पार्टी सरकार बनाने वाली होती है। आप छियानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार आठ, दो हज़ार चौदह, इन सभी सालों में जो असेंबली के चुनाव हुए हैं, उन असेंबली के चुनाव में कौन जीता श्रीनगर से, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगाएंगे कि जिस भी पार्टी की सरकार रही उसी पार्टी के मैक्सिमम एमएलए श्रीनगर से हुआ करते थे। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी ने डीडीसी के चुनाव में, जाहिर सी बात है, श्रीनगर में उनको कोई बड़ी जीत हासिल नहीं हुई, लेकिन कमाल ये हुआ कि श्रीनगर के डीडीसी पर उनका कब्जा हो गया। श्रीनगर की डीडीसी में चेयरपर्सन और vice chairperson, chairman, vice chairman दोनों उन्हीं के हैं। शोपियान में भी ऐसे ही हुआ। पीपल्स अलायंस और गुपकार डिक्लेरेशन, चूंकि आप जानते हैं पीपल्स कॉन्फ्रेंस ऑलरेडी अलायंस से बाहर है, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के बाहर होने से बारामूला और कुपवाड़ा क्षेत्रों में किसकी डीडीसी बनेगी ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा। कौन समर्थन देगा सज्जाद गनी लोन को वहां पर, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा ये भी, इस पर भी हमारी नज़र रहेगी। लेकिन Omar Abdullah का ट्वीट इतिहास की तरफ देखने पर मजबूर करता है। मजबूर इसलिए करता है, जो आज हुआ है उसको भी लोकतंत्र में सही नहीं कहा जाएगा, लेकिन जो जम्मू कश्मीर के इतिहास में होता आया है वो भी लोकतंत्र के लिए बिल्कुल सही नहीं है। क्या खरीदो फरोख्त क्या खरीदो फरोख्त इस बिल्कुल छोटे लेवल पर जो आज हुई है, जिसको लेकर बहुत कुछ कहा जा रहा है, बहुत कुछ सुनने को मिल रहा है, क्या राजनीतिक खरीदो फरोख्त पहली बार जम्मू कश्मीर में हो रही है? क्या यहाँ के राजनीतिक दलों ने ये सब कुछ इससे पहले इतिहास में नहीं किया है? क्या यहाँ पर जीते हुए कैंडिडेट्स को हारा हुआ नहीं बताया गया है? क्या यहाँ पर जम्मू कश्मीर में ये नहीं हुआ कि कैंडिडेट, किसी कैंडिडेट को ही एक पार्टी के खिलाफ खड़ा होने ही नहीं दिया गया? क्या ये जम्मू कश्मीर के इतिहास में नहीं हुआ कि एक राजनीतिक दल के कैंडिडेट्स के कैंडिडेचर कैंसिल किए गए? और मैं असेंबली चुनावों की बात कर रहा हूं, ये सब कुछ असेंबली चुनाव में जम्मू कश्मीर में हो चुका है। क्या ये सच नहीं है कि अगर कोई आज से पहले इतिहास के उन दिनों में जिनको आज भी कहा जाता स्वर्णिम इतिहास के दिनों में गोल्डन पीरियड, जो स्वर्णिम पीरियड जो था जम्मू कश्मीर का, उस स्वर्णिम पीरियड में क्या ये हकीकत नहीं है कि लोगों को सिर्फ और सिर्फ इसलिए पब्लिक सेफ्टी एक्ट के तहत बंद किया जाता था क्योंकि वो एक नेता को या उसकी पार्टी का को क्रिटिसाइज़ किया करते थे? ये सब कुछ जम्मू कश्मीर के इतिहास में है। आज अगर हो रहा है तो भी गलत है और इतिहास में जो हुआ है वो भी गलत है। लेकिन जब हम बात करने लगते हैं और गलतियां गिनवाने लगते हैं तब हमें अपनी गलतियां भी याद रखनी चाहिए। आप जानते हैं ना, आप ज़मीन के अंदर बीज बोते हैं, जो बीज आप बोएंगे फसल वही पैदा होगी। अगर आपने बीज वो बोया है और आप सोचें फसल कोई और होगी तो उसकी संभावनाएं बहुत कम हैं। आज का ट्वीट जो Omar Abdullah का आया है, ये ट्वीट इतिहास पर सभी लोगों को मजबूर करेगा कि वो इतिहास पर नज़र दौड़ाएं और इतिहास को ध्यान में रखते हुए ये खुद तय करें कि जो आज हुआ है वो कितना गलत है और जो इतिहास में हुआ है वो कितना गलत था।